हेलो फ्रेंड्स, मैं Priyanka, welcome to my channel. आज की ये recipe आपको पसंद आते हो तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को दबाएं और ये recipe अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं।
Tomato ketchup घर पर कभी नहीं बनाए हो तो इस recipe को एक बार ज़रूर देख ले। और कुछ ही इंग्रेडिएंट्स में ये बन के तैयार हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा यमी बनते हैं। तो घर पर इसे ट्राई करने के लिए recipe को पूरा देखें, I am sure आपको पसंद आएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Tomato ketchup बनाने के लिए हमें चाहिए टोमेटो। यहाँ पर मैंने फ्रेश टमाटो लिया है और ये एकदम पके हुए लाल टमाटर है, पर ये पिघला हुआ या मेल्टेड जैसा टमाटो नहीं होना चाहिए, मतलब डटा हुआ टमाटर हमें इसमें चाहिए। तो इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे और फिर उसके बाद हमें चाहिए प्रेशर कुकर, जिसमें इस टमाटो को ट्रांसफ़र कर देंगे और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे सूखे हुए लाल मिर्च। फिर हमें चाहिए थोड़ी सी नमक, हमें चाहिए इसमें वन फोर टीस्पून जितना। फिर हमें चाहिए अदरक, लहसुन और प्याज। इसे डालने से tomato ketchup का टेस्ट एग्जैक्ट बाज़ार जैसे आते हैं, पर अगर आप ये नहीं खाते हो तो इसे स्किप कर सकते हो। फिर इसे ढक्कन लगा देंगे और विसल लगाकर हाई फ्लेम में इसे पका लेंगे जब तक कि ना थ्री विसल आए, तब तक हमें इसे कुक करना है और उसके बाद अपने आप ठंडा होने देंगे। और ये देखिए टोमेटो पूरी तरह से पिघल गए हैं, अच्छे से ये कुक हो गए हैं। अब इसे ठंडा कर लेंगे और उसके बाद इसे एक मिक्सिंग जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे, क्योंकि अभी हमें इसे ब्लेंड करना है एकदम स्मूथली। पर इसके लिए पहले इसे ठंडा कर लेना बहुत ज़रूरी है, गरम-गरम इसे ब्लेंड बिल्कुल भी ना करें। तो थोड़े-थोड़े पोर्शन में इसे डालते जाएंगे, क्योंकि मेरा जो जार है वो थोड़ा सा छोटा है। तो दो बार में मैं इसे मिक्सी में घुमा लूँगी और स्मूथली ब्लेंड करके निकाल लूँगी। और फिर उसके बाद हमें इसे अच्छे से छानना है ताकि कोई भी पार्टिकल रह गया हो जो ब्लेंड नहीं हुआ हो तो वो अलग हो जाए। तो इसके लिए इस तरह से छान के इसे हम रेडी कर लेंगे। और ये देखिए मैंने इसे तैयार भी कर लिया है। फिर इसे एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे, क्योंकि अभी हमें इसे पकाना है। पर कब तक पकाना है ये मैं आपको बताऊंगी। शुगर हम इसमें ऐड करेंगे आधा कप। और यहाँ पर हमें चाहिए कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, ये एक बड़े चम्मच। साथ में हमें चाहिए सिरका वन फोर्थ कप। कश्मीरी लाल मिर्च मैं कलर के लिए यूज़ करती हूँ। तो अभी इसे गैस में चढ़ा देंगे और गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और इसे बीच-बीच में इस तरह से चलाते रहना ज़रूरी है, क्योंकि अगर ये बाय चांस चिपक जाते हैं कढ़ाई में तो इसका टेस्ट बहुत ख़राब आते हैं। तो इसे प्रिवेंट करने के लिए बीच-बीच में इसे ज़रूर चलाते रहें और गैस का फ्लेम हाई रखें। तो यहाँ पर ये देखिए, ये मुझे लगता है कि ये हो चुके हैं, पर मैं आपको बताती हूँ कि ये किस तरह से दिखेंगे।
तो ये देखिए, स्पैचुला में अगर आप लेंगे तो इसे इस तरह से आप नीचे करेंगे तो स्पैचुला से ये एक ही बार में गिरेगा नहीं, धीरे धीरे करते हुए स्पैचुला से ये गिरते हैं। कई बार तो ये गिरते भी नहीं हैं और ठंडा हो जाने के बाद ये और ज़्यादा गाढ़ा हो जाते हैं। तो इसी स्टेज में मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूंगी और इसे पूरी तरह से ठंडा कर लूँगी और उसके बाद एक स्टेरिलाइज्ड बॉटल में इसे भर के फ्रिज में स्टोर कर दूंगी। और ये देखिए, ये गिर भी नहीं रहे हैं, मतलब हमारा केचप परफेक्ट कंसिस्टेंसी में है। तो इसे मैंने स्टेरिलाइज्ड बॉटल में भर लिया है और इसे फ्रिज में रख के आप कई दिनों तक, कई महीनों तक यूज़ कर सकते हो, जैसे कि मैं करती हूँ। तो घर पर इसे ज़रूर ट्राई करके देखें, आपको बहुत पसंद आएंगे। बाज़ार से सस्ते में ये घर में बन जाते हैं और बहुत ही यमी बनते हैं। कम या ज़्यादा कुछ भी आप इंग्रेडिएंट्स में कर सकते हो, ये आपके ऊपर तय है। पर इसे ज़रूर ट्राई करके देखें और कोई भी सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ।